आए आज आपको कोईला नगरी धनबाद में दुर्गा मनडप की जल्ग दिखाता हूँ दुर्गा मनडप में धनबाद से डेवर किलोमेटर की दूरी पर इस्थित जरकण मैदान की जो ये दुर्गा मनडप में परंडाल का निर्मान किया गया है वो एक किले पर अधारी थे इद्वारिका के किले पर अधारी थे देख सकते हैं आप इंट्रिगेट के पुरू इस तरह से आपको तोता को काफी ही मनमोहक और आकरसित दिखाया गया है ये तोरंद्वार देख सकते हैं जो की काफी लोगों को आकरसित कर रहा है इसकी लाइट काफी ही उची है लगबग पचास फिट उची बनाए गई है जिसे देखकर हर कोई का मन मोह लेता है यहां से आप अंदर जाने के बाद जहरकन मैदान में प्रवेश करने के पुर्व इस तरह से लाइट सज्जा को आप देख सकते हैं इसके बाद आप देख सकते हैं यहां बाने तरफ ये एक काटून को लाइट के दौरा डांस करते वे दिखाया गया है जोकि काफी अकरसक लग रहा है दाइने साइड में यह देख सकते हैं आप राधा कृष्ण को जूला जूलते वे दिखाया गया है यहां से आप अंदर पंडाल के और तुर्वेश कर रहे हैं यह देख सकते हैं यह किला के बाहरी द्रिश से जो कि सुनहरे कलर से काफी बनमुहा कर आकर सकते लग रहा है यहां पर आप यह देख सकते हैं बाहर में मीना बजार लगाया गया है बच्चों को खेलने के लिए यह नाव जैसी बिवस्ता रखी गई है जो कि पे सर्विस हैं आप इसे देखर इसका भी लाव उठा सकते हैं अब आईए आपको पंडाल की ओर ले चलता हूँ यह देख सकते हैं पंडाल यह बीच का जो पंडाल जो उच्चा है वहां पर मा की परतिमा को अस्थापित की गई है यह पंडाल के अंदर का दिरिश्ट देख सकते हैं जो कि कीला नुमा बनाया गया है काफी आकरसक है यहाँ पर जगा जगा पर द्वारपाल को दिखाया गया है जो कि खड़े होकर महल की ओर देख रहे हैं इसके साथ ही आप देख सकते हैं यहां पर एक उट रखा गया है जो कि एक आदमी इसे उट को लगाम को पकड़े हुए है जो कि काफी ऐसा लग रहा है मानों की यह सही का उट हो काफी ही अच्छा द्रिस है यह यहां हर लोगा कर फोटोग्राफी भी कर रहे हैं आप जैसा कि देख सकते हैं मा के पंडाल के सामने मा का पंडाल है इसी पंडाल के सामने यहां पर एक गोल चबुतरा के रूप में सीलिंग रखा गया है जिसके सामने लोग निर्थ करते वे दिखाया गया है निर्थ यह लोग धांडिया निर्थ कर रहे हैं तथा मा को अराजना में लीन है यहां से आप हम देख सकते हैं यह बाहर का द्रिस्य काफी ऐला का बाहर द्रिस काफी बन मोह पर आकर सक है का इसमें कलाकिती देखने लाइक है नंबात आ रहा है तो आप इसे अवस्य देखर देखें नंबात की हे हंड हर पंडाल से इसके कुछ अलग हटकर कुछ थीम बनाए गयी है कुछ थीम पर इस पंडाल का निर्मान किया गया है ये देख सकते हैं निर्थ करते वे दांडिया करते वे लोग को पंडाल के बाहरी ग्राउन्ड में इसे दिखाया गया है किला के अंदर यह लोग दांडिया खेल रहे हैं यहां से चलिए और आपको मंदिर जहां मा का मुख पर्तिमा को अस्थाफित किया गया है आपको दिखाता हूँ यहां से देख सकते हैं आप आकर अंदर मा का मन मुख मुख पर्ति को अस्थाफित किया गया है जहां से कल की आपके पुजा प्तारंब हो जाएगी पुजा तो ऐसे पहले से शुरू हो चुकी है पर कल सब्तिमी के बाद ये दर्सको के भीड से भारी भी रहेगी इसके अंदर ही आप देख सकते हैं भगवान को अलग-अलग लिलाओ में दिखाया गया है इसका पंडाल का उपरी दिर्स देख सकते हैं एक के उपर एक उपर एक इस तरह से लगाया गया है जैसे लग रहा है कि सचमुची है किला है आप देख सकते हैं ये काफी ही आकरसक बनाया गया है यहां पर आने के बाद कोई व्यक्ति बिना रुके वे नहीं जा सकता है फोटोग्राफिक देख रहे हर कोई फोटोग्राफिक कर रहा है जैसा कि मैं भी कर रहा हूँ आप देख सकते हैं भगवान की विभिनले लाओ को दुर्गा मा के बंड़प के अंदर में दिखाया गया है यहां से आप देख सकते हैं यह सेसनाग यहां मा की परतिमा यहां से फिर यह बाहर जाने का रास्ता है एक द्वार से आप प्रिवेश करेंगे दूसरे द्वार से आपको निकलना है यहां पर सेसनाग पर भगवान कृष्णी को डांस करते हुए दिखाया गया है यहां देख सकते हैं आप हर कोई आखर यह उपर का द्रिश्य देख सकते हैं काफी मन मौह कर आकर सके है अला कृती हैं इसकी देखने लाइक है अगर आप नहीं देख रहा है तो ज़यों करते दूसरे में क्यों ने आ गया आप इसे आकर वस्चे देखें यहां यह बाहरी गेट यहां से आपravतों बाहर निकलना है यहां से आप को मैं बाहर ले जाकर दिखाता हूँ, यह देखें, यहां से बाहर निकलने के बाद यह बाहर खाना जारा देखें, मा का मुख मंदिर से बाहर को निकलने के बाद यहां से खिला का बाहर ही द्रिस आप देश सकते हैं, कितना आकर सक विद्दुत सज्जा से सुस